तीन दिसंबर रविवार को दुर्ग जिले की सभी छह विधानसभा सीटों पर मतों की गणना विधिवत की जाएगी, जिसके चलते जिला प्रशासन द्वारा मीडिया को मतगणना स्थल पर आने जाने व वहां रहकर कार्य करने हेतु पास जारी करने में जनसंपर्क अधिकारी की मनमर्जी के कारण दुर्ग जिले के पात्र पत्रकार पास से वंचित रहे।
यूट्यूब पोर्टल सहित साप्ताहिक अखबार के लोगों का बनाया गया है पास। वहीं प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोगों के साथ किया गया है पक्षपात और उन्हें रखा गया है इससे वंचित। बता दें, विधानसभा मतगणना 2023 दुर्ग विधानसभा चुनाव 2023 के बाद रविवार को सभी छह विधानसभा सीटों पर मतगणना की जाएगी, जिसके चलते जिला प्रशासन द्वारा मीडिया को मतगणना स्थल पर आने जाने के साथ ही वहां रहकर कार्य करने पास जारी किया गया है, जो कि सभी चुनाव में होता भी आता रहा है। लेकिन इस बार दुर्ग जनसंपर्क विभाग की अनदेखी, लापरवाही और मनमर्जी के चलते दुर्ग के स्थानीय प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कुछ लोगों का पास अभी तक नहीं बन पाया है, जिसकी शिकायत पत्रकारों ने दुर्ग कलेक्टर पुष्पेंद्र मीणा से की। इसके बाद दुर्ग कलेक्टर ने पेंडिंग पड़े पासेस को जल्द बनाए जाने की बातें कही। दुर्ग कलेक्टर से चर्चा के बाद जनसंपर्क विभाग के अधिकारी नटेश कुमार से बात की गई तो उन्होंने साफ पल्ला झाड़ते हुए कहा कि मैंने पास बन जाने की बात नहीं की है, कलेक्टर सर ने की है। दुर्ग जिला जनसंपर्क विभाग के कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार रजिस्टर में सभी दैनिक अखबारों के नाम की लिस्ट का अवलोकन करने के बाद पता चला कि मतगणना स्थल के लिए जारी किए गए पास में यूट्यूब पोर्टल सहित साप्ताहिक अखबार के नाम से पास जारी किया गया है, जिसकी जानकारी मीडिया के लोगों ने दुर्ग कलेक्टर पुष्पेंद्र मीणा को की और जनसंपर्क अधिकारियों के सामने रूबरू कराया तो उन अधिकारियों ने उसे साप्ताहिक अखबार को दैनिक बताते हुए अपनी सफाई पेश की। मगर हकीकत में जनसंपर्क विभाग के रजिस्टर से दैनिक अखबार की लिस्ट में उसे अखबार का नाम ही नहीं है। मानो ऐसा माना जा रहा है कि जनसंपर्क विभाग ने सिर्फ चेहरा देख देख कर ही पास बनाया हो और कुछ स्थानीय पत्रकारों को वंचित रख दिया। आखिर इसका कारण क्या है, ये तो जिला प्रशासन ही बता सकता है। ग्रैंड ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.